हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, अक्सर हम सबकी शिकायत रहती है कि हम लोग बहुत सारा काम करते हैं, लोगों की हेल्प करते हैं, अच्छे काम करते हैं, फिर भी हमें अपयश मिलता है। या कई बार ऐसा होता है काम कर रहे हैं, कर रहे हैं, बहुत मेहनत की, सब होने वाला है, बिल्कुल होने वाला है, लेकिन फिर अचानक से सब कुछ ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों, ऐसा क्यों होता है? इसकी एक बहुत बड़ी वजह होती है सूर्य का नीच में होना। सूर्य, जिसे ज्योतिष में 9 ग्रहों में राजा माना गया है, और ज्योतिष में सूर्य को हम आत्मा का कारक भी मानते हैं। पूरे विश्व को प्रकाशित करने वाले सूर्य देव का एक नाम सविता भी आता है, जिसका अर्थ है सृष्टि करने वाला। और वैदिक ज्योतिष की जब हम बात करते हैं तो सूर्य ग्रह हमारी जन्म कुंडली में हमारे पिता का प्रतिनिधित्व करता है। और जब भी किसी महिला की कुंडली हो तो ये उसके पति के जीवन के बारे में बताता है। इसके चिकित्सीय और आध्यात्मिक लाभ को पाने के लिए सभी लोग सुबह उठकर प्रातः सूर्य नमस्कार भी करते हैं। और रविवार का दिन देखा जाए तो सूर्य ग्रह को समर्पित है और सूर्य का रंग केसरिया और रत्न माणिक माना गया है। सूर्य सिंह राशि का स्वामी और मेष राशि में उच्च का होता है, जबकि तुला इसकी नीच राशि होती है। और सूर्य को ही कुंडली में मान सम्मान हो, उन्नति हो, इसका कारक माना गया है। सूर्य बुध के साथ अगर मिल जाता है, योग में आता है, तो बुध आदित्य योग का निर्माण करता है। और सूर्य ग्रह जब किसी राशि में प्रवेश करता है तो धार्मिक कार्यों के लिए शुभ समय माना जाता है। ज्योतिष के अनुसार सिंह राशि के स्वामी सूर्य की महादशा 6 साल की होती है। और मान्यता है कि अगर आपकी कुंडली में सूर्य मजबूत हो जाता है तो जातक को लक्ष्य प्राप्ति हो, साहस हो, प्रतिभा हो, नेतृत्व क्षमता हो यानी लीडरशिप हो, मान सम्मान हो, ऊर्जा हो, कॉन्फिडेंस हो, आशा हो, खुशियाँ हो, आनंद हो, दयालु हो, शाही उपस्थिति यानी कि राजा जैसी सूर्य जैसी लाइफ, वफादारी हो, कुलीनता हो, सांसारिक मामलों में सफलता हो, सत्य हो, जीवन शक्ति हो, सभी को प्रदान करता है। वहीं इसके विपरीत जिनकी कुंडली में नीच हो जाता है सूर्य तो जातक को अहंकारी बना देता है, उदास बनाता है, विश्वासहीन बनाता है, क्रोधी बनाता है, अति महत्वाकांक्षी बना देता है, आत्मकेंद्रित यानी सेल्फ सेंटर्ड बना देता है। और अगर किसी की कुंडली में सूर्य मजबूत हो तो समाज में नाम कमाता है, उसे खूब मान सम्मान की प्राप्ति होती है और उसके व्यक्तित्व में एक चार्मिंग पर्सनालिटी हो जाती है, हर कोई उसकी ओर आसानी से आकर्षित हो जाता है। सूर्य के समान उसका तेज बना रहता है।
kundali me Surya मजबूत हो तो मनुष्य में कॉन्फिडेंस कूट कूट कर भरा हुआ होता है और हर तरफ से उसे सहयोग की प्राप्ति होती है, चाहे सत्ता हो चाहे प्रतिष्ठान हो, हर जगह उसे लोग खूब सहयोग करते हैं और लाभ की प्राप्ति होती है। लेकिन वहीं जो हम प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं, अगर सूर्य कुंडली में कमज़ोर हो जाता है तो तमाम तरह की परेशानियों से मनुष्य घिरा रहता है, चाहे वो कोई भी महत्वपूर्ण पद हो, राज्य संबंधी कार्य हो, जो गवर्नमेंट से रिलेटेड वर्क होते हैं, सरकारी नौकरी आदि है, सरकार से रिलेटेड कोई भी काम होते हैं, सोने का व्यापार होता है, बिजनेस हो, कोई भी चीज़ में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। बनते बनते काम बिगड़ने लगते हैं, सेहत खराब रहने लगती है और kundali me Surya के अशुभ होने पर अक्सर लोगों को आंखों में, हड्डियों में इनसे जुड़ी दिक्कतें आने लगती है। ऐसे जातक को कोई भी डिसीजन लेने में भी बहुत बहुत दिक्कत आती है। छोटे बड़े निर्णय भी नहीं ले पाता, हर समय कंफ्यूजन में रहता है कि क्या करूं क्या ना करूं, आलस बना रहता है, उठने की इच्छा नहीं होती, आंखें धीरे धीरे कमज़ोर होने लगती है, इंसान अपना विवेक खो बैठता है, अब्यूजिव वर्ड्स यूज़ करने लगता है, गलत सलत बातें करने लगता है, लोगों को परेशान करने लगता है और दिमाग समेत शरीर का जो दाहिना भाग होता है वो सूर्य से प्रभावित हो जाता है। कई लोगों में सूर्य के अशुभ होने पर अकड़न भी आती है शरीर में, मुंह में थूक बना रहता है, दांतों में भी तकलीफ हो जाती है और कई बार तो कुछ लोगों में जब एक्सट्रीम हो जाता है तो बेहोशी जैसे या मिर्गी जैसे रोग भी होने लगते हैं। बार बार बिना गलती के लोग आपको अपमानित करते हैं। ये सब अचानक से अपने गुरु, देवता या पिता का साथ छोड़ देने के कारण भी होता है। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि मेरा सूर्य नीच में क्यों हो गया। कई बार कुंडली में नीच में नहीं भी होता है सूर्य, तो भी क्यों होता है? क्योंकि आपने अपने गुरु के साथ धोखा किया या आप अपने पिता के साथ आपने गलत काम किया, जो भी आपके कोई देवी देवता है, पितृ है, आपने उनका अपमान किया, तभी भी ऐसे नतीजे भुगतने पड़ते हैं। इसकी वजह से जब सूर्य नीच में हो जाता है, कई बार तो कई लोगों की नौकरियां चली जाती है, बिजनेस में अचानक से आकस्मिक नुकसान लग जाता है, सोना खोने लगता है, बार बार चोरी हो जाता है सोना, और आपके घर पर या घर के आसपास लाल गाय या भूरी भैंस हो तो वो गायब हो जाती है, खो जाती है या मर जाती है। जब सूर्य और शनि का एक ही भाव में हो जाए तो कई बार घर की जो स्त्री होती है उसको बहुत कष्ट होता है। अगर मंगल के साथ हो और चंद्र और केतु भी साथ हो तो पुत्र, मामा, पिता इनको कष्ट होता है और मान प्रतिष्ठा का क्षय होता है। हर समय घर में पिता जो होते हैं, पुरुष होते हैं, पिता समान, उनकी सेहत खराब रहती है या फिर उनसे हमेशा लड़ाई झगड़े खटपट बनी रहती है। और इसमें और भी कई कारण होते हैं, जैसे घर की अगर पूरब दिशा, सूर्य किधर से उदय होता है, पूरब से होता है, तो अगर घर की जो पूरब दिशा नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर है, ईस्ट कॉर्नर है, वहाँ पे अगर दूषित है, किसी प्रकार का वास्तु दोष है, तो इससे भी आपके घर में ये सभी समस्याएं होती है।
कई बार देर से सोकर जब लोग उठते हैं तो उससे भी ये समस्याएं होती है। कई लोग तंत्र में ज़्यादा रुचि रखने लगते हैं, रात्रि के कर्मकांड ज़्यादा करने लगते हैं, सुबह सूर्य के दर्शन नहीं करते, सूर्य को जल नहीं देते, इसकी वजह से भी ऐसी समस्याएं आ सकती है। कई बार शुक्र, राहु और शनि एक साथ मिल जाते हैं तो भी सूर्य मंदा फल देने लगते हैं। और यदि आप भी ऐसी परेशानियों से गुजर रहे हैं तो आज हम बात कर रहे हैं सूर्य को मजबूत बनाने वाले सरल और सहज से उपाय, जिनसे आप इन सब की रेक्टिफिकेशन करके अपने जीवन में सूर्य को उच्च बना सकते हैं, मान सम्मान यश की प्राप्ति कर सकते हैं। और अगर आपके भी बनते बनते काम बिगड़ते हैं तो आप उनके अच्छे रिजल्ट्स पा सकते हैं। सबसे पहले दृष्टि दौड़ाइए अपने घर की पूरब दिशा पे। घर की पूरब दिशा को वास्तुशास्त्र के अनुसार ठीक करना चाहिए। घर की जो पूरब दिशा होती है, आप किसी वास्तु कंसल्टेंट से भी बात कर सकते हैं या फिर आप खुद से भी गूगल वगैरह करके आप अपने आप से फाइंड आउट करके देख लें कि पूरब दिशा में, जैसे कि हमेशा बताती हूँ आपको, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर है, जो पूरब की दिशा है वो भगवान का स्थान होता है, अग्नि का स्थान होता है, तो इसको हमेशा बराबर रखना चाहिए। जो नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर है यानी कि पूरब उत्तर कॉर्नर है, यहाँ पर भगवान का स्थान हो सकता है, यहाँ पे बच्चों के कमरे हो सकते हैं, पढ़ाई लिखाई का स्थान हो सकता है। जो अग्नि कोण है यानी कि साउथ ईस्ट कॉर्नर है अग्निकोण, वहाँ पर आप ऑफिस रख सकते हैं, बच्चों के पढ़ाई लिखाई का स्थान रख सकते हैं। यहाँ पर घर के जो पुरुष होते हैं, जो मेन हेड होता है फैमिली, उसका बेडरूम नहीं होना चाहिए। ये वैसे देखा जाए तो किचन का स्थान होता है, सबसे अच्छा होता है इस कॉर्नर में किचन, लेकिन अगर किचन नहीं भी है तो यहाँ पर आप ऑफिस आदि स्टडी का प्लेस वगैरह रख करके आप इस जगह की रेक्टिफिकेशन कर सकते हैं। बाकी डिटेल्ड आप वास्तु की वीडियो की लिंक होगी तो मैं दे दूँगी, आप उसमें देख सकते हैं। इस प्रकार से वास्तु दोष अपने घर की पूरब दिशा का दूर करके रखें, हल्का रखें, इस दिशा में बाथरूम आदि ना रखें। और सूर्य की शांति के लिए सुबह स्नान करने के बाद सूर्य देवता को एक लोटा जल ज़रूर अर्पित करना चाहिए। सूर्य से जो रिलेटेड चीज़ें हैं उनका दान भी करना चाहिए, उनके मंत्रों का जप कर सकते हैं। और सूर्य की शांति के लिए जल स्नान, जो सूर्य की चीज़ें हैं उनसे जल स्नान करना अपने आप में एक बहुत ही चमत्कारी उपाय बताया गया है। जब भी सूर्य अनिष्ट कारक हो तो मनुष्य को स्नान करते समय अपने जल में खसखस हुआ या फिर लाल फूल हुआ या केसर डाल के स्नान करना चाहिए, या लाल चंदन डाल के भी स्नान कर सकते हैं। ये सभी सूर्य की कारक वस्तुएं हैं। और सूर्य के उपाय करने पर अन्य अनिष्टों से बचाव करने के साथ साथ व्यक्ति में रोगों से लड़ने की शक्ति में भी विकास होता है। जो लोग भी सूर्योदय के समय नहीं उठ पाते हैं, आजकल बहुत ज़्यादा ठंड है, लेट नाइट वर्किंग है, तो ऐसे में क्या करें? तो सूर्य के उपाय नहीं करें, ऐसा तो नहीं हो सकता है। तो आपको क्या करना है, जब भी आप उठेंगे तो तांबे के लोटे में रोली डाल करके दोपहर होने से पहले आपको ये ध्यान रखना है, सूर्य को श्रद्धा के साथ अर्घ्य ज़रूर देना है। और फिर वहीं बैठ करके आपको सूर्यदेव के मंत्रों का जप करना चाहिए। सूर्यदेव के बहुत सारे मंत्र होते हैं, आप कोई भी जप कर सकते हैं। ओम घृणी सूर्याय नमः, या फिर आप सूर्य का बीज मंत्र ले सकते हैं, ओम ह्राम ह्रीं ह्रौं सह सूर्याय नमः। आप चाहें तो आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, आप गायत्री मंत्र का जप कर सकते हैं, सूर्य के वैदिक मंत्रों का जप कर सकते हैं, सूर्य नमस्कार कर सकते हैं। और इस प्रकार से आदित्य हृदय स्तोत्र हमेशा 3 बार करना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। और सूर्य को अर्घ देने के बाद आपको ये स्तोत्र आदि के पाठ करने चाहिए, मंत्रों के जप करने चाहिए। जो लोग रोज नहीं भी कर सके, समय नहीं भी निकाल सके, कम से कम रोज एक लोटा जल दे दीजिए, ओम सूर्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, ओम आदित्याय नमः करके। और बाकी आप रविवार के दिन में, संडे के दिन, जिस दिन छुट्टी होता है उस दिन आप बैठ करके इस प्रकार से स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। रोज जो मंत्र जप करते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप पूरे 108 मंत्र ही करें, 10 या 20 बार भी आप बोल करके जप कर सकते हैं। और सूर्य से संबंधित अन्य कार्य जैसे हवन इत्यादि में भी आप इसी मंत्र का जप करते हैं तो ये भी बहुत अनुकूल रहता है। ध्यान रखना चाहिए, मंत्र जब भी जप करें शुद्धता पूर्वक करना चाहिए। और जब आप जप कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि सूर्य को लोटे से जल डाल रहे हैं, बोल रहे हैं ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्याय नमः, और लोग आपके नीचे आसपास घूम रहे हैं, आप उनको देखते जा रहे हैं, मंत्र का जप करते जा रहे हैं, ऐसे नहीं। पूरी एकाग्रता से सूर्य की ओर देखते हुए, सूर्य देवता को जल अर्पित करते हुए पूरा फोकस आपका सूर्य देवता की ओर रहना चाहिए और तब आपको मंत्र का उच्चारण करते हुए जल अर्पित करना चाहिए। ये सही तरीका होता है पूजा करने का। एकाग्रता बहुत ज़रूरी है सूर्य पूजन में। और बीच में अगर आप मंत्र जप कर रहे हैं या पाठ कर रहे हैं, कोई बुलाने आ गया, कुछ आ गया, बीच में छोड़ करके नहीं उठना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। दोस्तों, सूर्य को मजबूत बनाने के लिए एक और बहुत अच्छा उपाय बताया जाता है और वो है संडे के दिन उपवास करना, बिना नमक का भोजन इस दिन सेवन करना चाहिए। और अगर करते भी है तो बहुत कम मात्रा में करें सेवन। प्रत्येक कार्य का प्रारंभ आपके जीवन में आपको मीठा खा करके करना चाहिए। यहाँ तक कि घर से भी निकलते हैं कोई शुभ कार्य के लिए तो पहले मीठा थोड़ा सा, कुछ भी एक थोड़ी सी शक्कर का ही दाना ले लीजिए, मीठा खा करके थोड़ा पानी पी लीजिए, इसके बाद आपको निकलना चाहिए। ये कहा जाता है कि सूर्य ग्रह की शुभता इससे प्राप्त होती है। साथ ही साथ जो लोग अपने kundali में सूर्य को उच्च का बनाना चाहते हैं उन्हें तांबे का कड़ा, जो बॉयज़ हैं उनको राइट हैंड में और जो गर्ल्स हैं उनको लेफ्ट हैंड में आपको धारण करना चाहिए। अपने पिता का आदर करें, हमेशा उनको प्रसन्न रखने की कोशिश करें, पिता का सम्मान करें, प्रतिदिन हो सके तो उनके चरण छुएं। और सूर्य के उपाय करने पर आपके पिता के स्वास्थ्य में भी सुधार आता है, ये आप खुद देखेंगे इससे, और उनसे आपको सहयोग की भी प्राप्ति होती है, इमोशनल सहयोग भी और फाइनेंशियल सहयोग भी। दूसरी चीज़ है सूर्य का दान करना। सूर्य की वस्तुओं से स्नान करने के अतिरिक्त सूर्य की चीज़ों का दान भी करने से सूर्य देवता के जो भी अनिष्ट प्रभाव आपके जीवन में पड़ रहे हैं वो कम हो जाते हैं।
इनके दान की चीज़ें कौन कौन सी होती है, जैसे गुड़ हुआ, सबसे कॉमन चीज़ें हैं, गुड़ का दान करना चाहिए, मसूर की दाल आप दान कर सकते हैं, गेहूं दान कर सकते हैं, तांबे की चीज़ें, तांबे का लोटा आदि किसी मंदिर में दान कर सकते हैं। और रविवार को या जब भी सूर्य संक्रांति आती है उस दिन आपको करना चाहिए, ये बहुत लाभकारी होता है। आप चाहे तो सभी चीज़ों को भी मिला के दान कर सकते हैं। और जिसके लिए दान किया जा रहा है उसकी आयु कम होने या अन्य किसी कारण से अगर वो स्वयं वस्तु नहीं ले सकता तो आप उनके परिवार का कोई भी निकट व्यक्ति भी उनकी ओर से ये दान कर सकता है। ऐसा नहीं कि जैसे पुत्र के लिए दान करना है तो माँ भी कर सकती है, या छोटे भाई के लिए दान करना है तो बड़ा भाई भी कर सकता है। ये आपको ध्यान देना चाहिए। बस सूर्य भगवान पर पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ आपको दान करना चाहिए। आप चाहें तो घर में सूर्य यंत्र की स्थापना भी कर सकते हैं। इसके लिए आप तांबे का सूर्य यंत्र ले सकते हैं या फिर भोजपत्र पर आप विशेष परिस्थितियों में आप अफोर्ड नहीं कर सकते तांबे का सूर्य यंत्र, तो आप भोजपत्र पर यंत्र बना करके, यंत्र निर्माण करके, इसमें 9 खाने बनाए जाते हैं। मैं नीचे दे दे रही हूँ फोटो, आप देख सकते हैं। और ऊपर के 3 खानों में 6 1 8 इस प्रकार से नंबर लिखना चाहिए, बीच के खानों में 7 5 3 और अंतिम लाइन के खानों में 2 9 और 4 लिखा जाता है। इस यंत्र की ये विशेषता होती है कि इसका सम किसी और के साथ भी किया जाए तो इसका योगफल कहीं से भी आप ऐड करेंगे तो देखेंगे 15 ही आएगा। इस प्रकार से आपको ये सूर्य यंत्र निर्माण करके अपने घर पे पूरब की ओर लगाना चाहिए। और ध्यान रखना चाहिए कि लाल चंदन, केसर या कस्तूरी से आपको इसको बनाना चाहिए। अनार की कलम से जो भी मनुष्य इस यंत्र को बनाता है तो ये सबसे उत्तम रहता है। और नहीं तो अगर आप इतना नहीं कर सकते तो रेडीमेड तांबे का सूर्य यंत्र ले लीजिए, सिद्धि करा करके सूर्य के जप से, या फिर आप नॉर्मल सूर्य देवता की जो तांबे की फोटो होती है या इस तरह से मूर्ति होती है उसको आप पूरब की वॉल पर स्थापित करके रखें, ये भी बहुत अच्छा होता है। और सूर्य का हवन, आपको जो मैंने ऊपर मंत्र बताए पहले, ओम सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम राम ह्रीं रोम सह सूर्याय नमः, इनमें से कोई भी मंत्रों के द्वारा आपको हवन करना चाहिए रविवार के दिन में। इस प्रकार से जो भी मनुष्य भोग रहे हैं जीवन में, तो मैंने छोटे छोटे 4-5 उपाय बताने की कोशिश की है। आप इनमें से कोई भी एक उपाय करके आप अपने सूर्य ग्रह को मजबूत कर सकते हैं। और इसके अलावा सबसे अच्छा उपाय होता है कि अपने रिंग फिंगर में माणिक रत्न जो होता है, जो लोग अफोर्ड कर सकें उन्हें माणिक रत्न धारण करना चाहिए। इससे मनुष्य के जीवन में जितने यश मान सम्मान में अगर कठिनाइयाँ आ रही है प्राप्त होने में, या आप चाहते हैं लीडरशिप बढ़ाना आपको मिल नहीं रहा है, आप कोई नेता आदि हैं, आप चाहते हैं यश बढ़े मेरा जीवन में, आप किसी भी प्रकार के सामाजिक संस्था के हेड हैं, या आप चाहते हैं गवर्नमेंट जॉब्स में जाना, सरकारी नौकरियों में, तो आपको अपने किसी भी जो नज़दीकी आपके ज्योतिष हैं, जो अच्छे ज्योतिष, आप जानकार ज्योतिष हैं, उनसे मिल करके आप पता कर लीजिए आपकी कुंडली के अनुसार कि अगर आपको इन सब चीज़ों में बेनिफिट नहीं मिल रहा है तो आपको माणिक रत्न धारण करना चाहिए। कितने रत्ती का माणिक रत्न धारण करना है, कैसे धारण करना है, कब करना है, और आपको माणिक रत्न सिद्ध करके अपनी उंगली में धारण करना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। जो पुरुष हैं वो दाहिने हाथ की रिंग फिंगर में माणिक रत्न धारण करेंगे, जो गर्ल्स है वो लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर में धारण करेंगे, क्योंकि सूर्य की उंगली वही कहलाती है, इसलिए इसी उंगली में धारण करें दोस्तों। और फिर देखिए कैसे आपके जीवन की कठिनाइयाँ दूर होती है। बनते बनते अगर आपके काम बिगड़ते हैं तो वो ठीक होने लगते हैं और साथ ही साथ आपके जीवन में यश, मान सम्मान में वृद्धि होती है। लोग आपसे लड़ाई झगड़े करते हैं, आपसे नफरत करते हैं, तो आप धीरे धीरे देखेंगे लोगों का स्वभाव भी आपके प्रति बदलने लगेगा। छोटा सा उपाय, एक बहुत ही आसान सी चीज़ है, लेकिन अक्सर लोग इसकी वजह से पूरी पूरी ज़िंदगी परेशान रहते हैं दोस्तों। बहुत ही हल्की सी चीज़ है, सूर्य को हमेशा बलिष्ठ करके रखें और कुछ करें ना करें, रोज़ सूर्य देवता को नियमित रूप से एक लोटा जल आपको ज़रूर अर्पित करना चाहिए। उसमें थोड़े से कुमकुम, लाल फूल, जो आपकी इच्छा हो, लाल चंदन डाल लीजिए, और नहीं तो सिर्फ प्लेन जल से भी भगवान उतने ही प्रसन्न होते हैं। तो कर लीजिए उपाय दोस्तों, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे, सब्सक्राइब करके रखें ताकि आने वाले वीडियो से आप और मैं कनेक्टेड रह सकें। और किसी भी तरह के प्रश्न हो सूर्य ग्रह से रिलेटेड, या सूर्य अगर आपकी कुंडली में नीच में है, या महादशा चल रही है, या उसमें अंतरदशा, सूर्य की अंतरदशा चल रही है, तो ये सभी के लिए ये सबसे बेस्ट है। इन उपायों को कीजिए और फिर देखिए दोस्तों कैसे आपकी कठिनाइयाँ कम हो जाती है। कर लीजिए उपाय दोस्तों, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहें और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी लोगों से इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Take care friends, love you all. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की जय, सूर्यदेव की।